पीथमपुर औद्योगिक क्षेत्र के ग्राम खेड़ा में स्थित एक निजी खदान में ऊंचाई से गिरने से अनिल चौहान नामक तेईस वर्षीय युवक की मौत हो गई। मृतक के परिजन और समाजजनों ने हाईवे पर मृतक का शव रखकर चक्का जाम कर दिया। मृतक परिजनों का आरोप है कि खदान के आसपास बाउंड्री नहीं की गई थी। खदान मालिक पर गैर इरादतन हत्या का प्रकरण दर्ज हो। अवैध रूप से संचालित हो रही खदानों को बंद किया जाए। मृतक के परिजनों को पाँच लाख रुपए मुआवजे के रूप में दिया जाए। आरोपियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्यवाही कर उन्हें जेल भेजा जाए। वहीं सूचना मिलते ही पीथमपुर क्षेत्र के तीनों थाना क्षेत्र की पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस के अधिकारियों द्वारा किसी तरह समझा बुझाकर मृतक के परिजनों को और स्थानीय लोगों से हाईवे से चक्का जाम हटवाकर शव को अंतिम संस्कार के लिए भिजवाया गया। वहीं अधिकारियों ने आश्वासन दिया है कि वह सुबह पुलिस के अधिकारी और एस डी एम तहसीलदार खदान का निरीक्षण करेंगे और खदान मालिक के खिलाफ प्रकरण पंजीबद्ध करेंगे। वहीं मौका स्थल पर जांच कर खदान को भी सील करने की कार्यवाही करेंगे। पीथमपुर से संजय सोनगरा की रिपोर्ट।
के द्वारा जो धरना प्रदर्शन किया गया था, क्या?
सर, आज हमारा भाई अनिल नारायण चौहान की दो बच्चे का बाप है, परिवार का इकलौता कमाने वाला व्यक्ति था। कल खदान वालों की ना लापरवाही की वजह से खदान में गिरने से उसकी आकस्मिक मृत्यु हुई है। इसीलिए जनमानस और आज हमारा समाजजन बड़े आक्रोशित थे और गुस्से में थे। उसके ही आज हम लोग पीड़ित परिवार को उसका मुआवजा और भविष्य में ऐसी जनहानि ना हो उसके लिए खदानों पर एक सुरक्षा निर्देशक लगा जाए, ये हमारी मांग थी। इसलिए हमने आज यहाँ धरना प्रदर्शन किया था ताकि पीड़ित परिवार को कम से कम पचास लाख रुपए का मुआवजा और जा, दिया जाए और ये अनैतिक रूप से और अवैध जो खदानें चल रहे हैं उस पर प्रशासन कार्रवाई करे, ये हमारी मांग है।
आपका नाम?
डॉक्टर हेमंत कुमार इरोले, भीम आर्मी, मध्यप्रदेश।
समाजजन, हमारा एक बेटा जो खेड़ा में अवैध खनन लंबे समय से हो रहा है, जिसमें पूर्व में भी चार पांच मृत्यु हो चुकी है और गई रात को करीब नौ दस बजे के आसपास खदान में की तरफ गए और उसमें गिरने से हमारा परिवार का बेटा अनिल पिता नारायण चौहान उम्र तेईस वर्ष, जिनकी मृत्यु हो गई, जिसके कारण से हम सब लोग समाजजन एकत्रित होकर की जो अवैध रूप से खनन चल रही है उसके खिलाफ जिस, जिसकी खदानें हैं उन पर एफ I R दर्ज हो, गैर इरादतन हत्या का मामला दर्ज हो, ऐसी हम मांग समाजजन ने टी आई साहब और तहसीलदार साहब को हमारी शिकायत दी है, ज्ञापन दिया है।
क्या आश्वासन दिया है आपको?
उन्होंने कहा है कि कल सुबह हम सब लोग पूरी कार्रवाई करेंगे और जल्द से जल्द हमारा पीड़ित परिवार उसको न्याय मिलेगा।
आपका नाम?
मेरा नाम जीतू झालरिया, सामाजिक कार्यकर्ता, संत रविदास समाज।
क्या क्या मांग रही है आपकी मेन?
हमारा पचास लाख रुपए का मुआवजा और जो जिसी नाम से खदान है उसके ऊपर एफ I R दर्ज हो, ये हमारी मांग रही है। और बाकी जो वहाँ पर समाजजन रहता है उसके परिवार की उनकी सुरक्षा और वहाँ पर जो सुरक्षा की दृष्टि से बाउंड्री होना चाहिए, जो बोर्ड लगना चाहिए वो लगना चाहिए, ऐसी हमने मांग की है। वहाँ पर रोज़ आए दिन ब्लास्ट होते हैं, जो समाजजन के मकान में दरार आ जाती है, समाजजन वहाँ बार बार परेशान होता है, कभी बर्तन गिर जाते हैं, कभी सामान गिर जाता है, कभी नुकसान हो जाता है। तो उन्होंने सारी मांग की है प्रशासन से कि इस प्रकार की अवैध खनन बंद किया जाए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।